कोटला में टीम इंडिया का रिकॉर्ड लाएगा आस्टेलिया खिलाडियों के माथे पर पसीना नमस्कार दोस्तो आप सभी का हर्दिक स्वागत है हमारे चैनल पर दोस्तो भारत और आस्टेलिया के टीम पाँच मैचों की वंडे सीरीज में दो-दो की बराबरी पर है दोबार को जब निर्णायक मकाबला दिल्ली के फिरोश्या कोटला मैदान पर उतरेगी तो टीम इंडिया के सामने कोटला रूपी अपने अभेद दुर्ग को बचाने की चुनौती होगी भारत ने सीरीज में पहले दो मैच जीत लिये थे लेकिन ऑस्टेलिया ने शांदार वापसी करते हुए अगले दो मैच जीत कर सीरीज में वापसी कर ली है पांच में मैच में ऑस्टेलिया के पिछले दो मैचों के प्रदशन को देखते हुए महमान टीम का पलरा भारी माना जा रहा है महौली में चौथे वंडे में भारतिया टीम में 358 रनों का विशाल स्क कोटला में पिछले 12 टेस्ट में 10 में जीत हासिल की है और 2 में ड्रॉ खेले है इस मैदान पर भारतिय टीम ने 20 वंडे खेले हैं उनमें से 12 में जीत हासिल हुई है कोटला ने 20 अक्टूबर 2016 में खेले गए आकरी वंडे में भारत को न्यूजलेंड से 6 रनका हार का सामना कर हुआ है भारत ने अपने जमीन पर 2015-16 में दक्षिन अफ्रीका से 5 वंडे मैचों की सीरीज में 2-3 से गवाई थी लेकिन उसके बाद भारत कोई घरेलू सीरीज नहीं हारा है कप्तान विराट कोली के इस रिकॉर्ड को बचानी की चुनौती होगी कोटला भारतिया कप्तान विराट कोली का घरेलू मैदान भी है उन्होंने इस मैदान पर 6 मैचों में 202 रन बनाए है जबकि इस मैदान पर सचिन तंदुलकर के नाम 8 मैचों में सरवाधिक 300 रन बनाने का रिकॉर्ड है भारत यदि कोटला में जीत हासिलकार सीरीज में अपने नाम करता है तो यह औ आइक और शेर जरूर कीजिए और आगे भी ऐसी खबरें देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले क्योंकि हम हर रोज ऐसी खबरें आपके लिए लाते रहते हैं धन्यवार